नमस्कार, मैं गायत्री व्यास। बारहवीं कक्षा के परिणाम घोषित होते ही हर अभिभावक सोचने लगता है कि अब एडमिशन कहाँ लें, और उससे बड़ी बात जो होती है वो ये होती है कि कौन से स्ट्रीम में जाया जाए। पढ़ाई के लिए बच्चे यूँ तो मेंटली प्रिपेयर होते हैं कि मुझे ये पसंद है और ये इस, इसी फील्ड में मैं जाना चाहता हूँ या जाना चाहती हूँ, मगर कभी-कभी ऐसा होता है कि परिवार का प्रेशर, अभिभावकों का प्रेशर, दोस्तों के देखा-देखी में बच्चा कहीं ना कहीं गुमराह हो जाता है, भटक जाता है और फिर ज़रूरत आन पड़ती है करियर काउंसलर की। और करियर काउंसलिंग के ज़रिए बच्चों को सही सही तरीके से समझाया जाता है कि आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा ये है यहाँ पर कि आपके लिए यानी आपकी क्या कैपेसिटी है, आपका क्या इंटरेस्ट है, उसी फील्ड में अगर आप पढ़ते हैं तो बिल्कुल, अ, सीधी सी बात होती है कि आप सफल होंगे। मगर कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ये, अ, नसीब नहीं होता कि वो किसी करियर काउंसलर को मिले या किसी करियर काउंसलिंग के सेमिनार को अटेंड करें। इसीलिए वीएनएम ने एक कोशिश की है कि अब रोजाना हम ऐसे मुद्दों पर चर्चा करेंगे जो आपके बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो। किस तरह से आप अपने बच्चों को कैसे कहां पर करियर में ले जाए, ऐसी कई बातों के साथ हम रोजाना आपसे मुलाकात करेंगे। आज हमारे साथ में जुड़े हैं इसी मुद्दे पर बात करने के लिए डॉक्टर Jayesh Shah, clinical psychologist हैं। आप उनको जानते हैं ज़रूर, वो रिसर्चर के तौर पर हमारे स्टूडियो में अक्सर हमारे साथ जुड़ते हैं, मगर आज एक करियर काउंसलर के बतौर हमारे साथ जुड़े हैं क्योंकि उन्होंने, अ, पिछले कई सालों में हजारों बच्चों को करियर काउंसिल किए हैं और बच्चों को, अ, गुमराह होते हुए बचाया है। सही जगह पर सही सोच के साथ में बच्चे को पढ़ाई के लिए उनके जरिए भेजा गया है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बस thank you.
अ, जैसे सर मैंने कहा कि करियर काउंसलिंग की जरूरत आन पड़ती है, तो मैंने तो थोड़ा सा ब्रीफ किया, आप बताइए थोड़ा सा डिटेल में कि करियर काउंसलिंग की जरूरत क्यों पड़ती है?
आपने थोड़ा सा ब्रीफ में बताया, आपने एक बहुत बड़ा नाम भूल गए।
क्या?
आपने बच्चों के दोस्तों की बात किया, देखा देखी की बात किया।
जी।
मैं हमेशा ये कहता हूं कि संतान की, अपने संतान की कारकिर्दी को खत्म माता पिता ही करते हैं।
जी।
70 से 80 प्रतिशत केसों में पेरेंट्स ही बच्चों की कारकिर्दी खत्म करते हैं।
जी।
पेरेंट्स की अपने मन में अपने जमाने की छुपी हुई महेच्छा जो होती है, छुपी हुई जो महत्वाकांक्षा होती है, छिपी हुई अपेक्षा जो होती है, एम्बिशन जो होती है, वो अपने बच्चों की कैरियर पसंद करने के टाइम पर हावी हो जाती है।
जी। जी।
साथ साथ ऐसा होता है कि मेरे बहन के बेटे ने या मेरे दियर की देव देवर की बेटी ने या मेरी ननंद की उसने या मेरे दोस्त की ये बेटी ने, बेटा ने ये किया, वो किया, तो मेरी बेटी क्यों, मेरा बेटा क्यों नहीं कर सकता? ये मामला नहीं होना चाहिए।
जी।
अपने बेटे का इंटरेस्ट किसमें है, अपने संतान का इंटरेस्ट किसमें है, उसकी हॉबी किसमें है, वो ही उनकी कैरियर बननी चाहिए। आज आपको मालूम है सुसाइड के केसेस बहुत बढ़ रहा है।
जी।
इसके पीछे का रीजन मैं पेरेंट्स तक जाता हूं।
हम्म।
पेरेंट्स बच्चों की लाइन गलत सिलेक्ट करवाते हैं, बच्चे जाते हैं ना मर्जी से जाते हैं, इंटरेस्ट के बगैर जाते हैं, और अल्टीमेटली बच्चे को फिर क्या है कि एक बार कार पढ़ तो लिया, फिर जॉब करना हो या बिजनेस करना हो तो वही लाइन में करना पड़ेगा जिसमें उसका इंटरेस्ट वैसे होता नहीं है, उसकी वो हॉबी नहीं होती है, और वो उनकी कैरियर बनती है, तो वो कैरियर वो उनके हिसाब से फिर क्या है कि उसको मेंटल टेंशन रहता है, न वो परिवार को सुख दे सकता है, न वो समाज को सुख दे, दे सकता है, न राष्ट्र को दे सकता है।
जी।
तो ये कैरियर का जो सिलेक्शन जो है वो बहुत मायने रखता है। कैरियर सिलेक्शन करने के लिए मैं हमेशा ये कहता हूं कि दसवीं के बाद कैरियर सिलेक्शन करनी होती है सब्जेक्ट से।
जी।
जो अभी, अभी जो एजुकेशन पॉलिसी है नई जब आएगी तब आठवीं के बाद सिलेक्शन का प्रोसेस आएगा, वो अलग बात है, वो कब आएगी वो अभी टाइम है।
हम्म।
तो अभी की बात, अभी करंट सिनेरियो में देखें तो दसवीं के बाद हमें सब्जेक्ट सिलेक्शन करना है, साइंस में जाना है या कॉमर्स में जाना है या ह्यूमैनिटीज में जाना है, कौन सी लाइन में जाना है, टेंथ के बाद सिलेक्ट करना है। टेंथ तक तो हम साइंस, मैथ्स, एसएस पढ़ते हैं, इंग्लिश पढ़ते हैं, गुजराती पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, संस्कृत पढ़ते हैं, लैंग्वेजेस पढ़ते हैं।
जी। लैंग्वेज।
हमें यह देखना है कि बच्चों को इंटरेस्ट किसमें है।
जी।
शायद बहुत कम पेरेंट्स को मालूम है कि टेंथ के बाद एप्टीट्यूड टेस्ट करना चाहिए।
हम्म।
बच्चों का एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, वो मैं डीएमआईटी टेस्ट की बात नहीं कर रहा हूं जो फिंगरप्रिंट से लेते हैं, जो, जो हर एक, हर एक रोड पे डीएमआईटी टेस्ट की हाटड़िया खुली हुई है, मैं उस प्रकार का टेस्ट की बात नहीं कर रहा हूं।
जी। हम्म हम्म।
मैं साइकोलॉजिकल टेस्टिंग की बात कर रहा हूं जो साइंटिफिक वे से किया हुआ है, जिसका इंस्ट्रूमेंट अवेलेबल है और एक्सपर्ट क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट वो टेस्ट कंडक्ट करता है, वो टेस्ट की बात करता हूं।
मगर उसमें टेस्ट जो होता है वो कैसे, यानी कुछ सवाल किए जाते हैं, कुछ आपको यानी कुछ एग्जाम पेपर की तरह पेपर दिया जाता है, कैसे होता है सर?
नहीं, नहीं, वो एमसीक्यू टाइप होता है और उसमें कुछ तैयारी नहीं करनी होती, जो आपका फर्स्ट रिएक्शन है वो ही उसमें आना चाहिए।
एमसीक्यू टाइप, ओके। हम्म।
तो जो से मैं बस बताऊं कि Marg counselling centre M S university में है, वहां पर एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाता है, उसमें छह टेस्ट लिए जाते हैं।
जी। जी।
एप्टीट्यूड टेस्ट में उसको इंटरेस्ट टेस्ट है, हॉबी टेस्ट है, आईक्यू, सब मिला करके एक कॉम्पोजिट पैकेज है।
हम्म।
अगर आप सही तरह से उस टेस्ट को दिया तो उसकी वैलिडिटी करीब पिचानवे से अट्ठानवे प्रतिशत है। अगर उसके हिसाब से कैरियर डिसाइड कर दिया तो आप कभी भी अपने कैरियर में निष्फल नहीं होंगे उसके हिसाब से। मैं मेरा, मेरा खुद का एक एग्जांपल बताऊं।
जी।
मेरे बेटे को जेनेटिक इंजीनियरिंग करना था। टेंथ के बाद हमने उसको एप्टीट्यूड टेस्ट करवाया, उसका एप्टीट्यूड जीरो आया उसमें।
हम्म।
उसको पेंटिंग नहीं आती थी, बहुत बहुत खराब थी पेंटिंग उसकी, उसका हैंडराइटिंग भी बहुत खराब था।
जी।
और एप्टीट्यूड बता रहा था architecture, planning and fine arts.
Okay.
Being a certified clinical psychologist मुझे भी ताजुब हुआ कि ये एप्टीट्यूड ये बता रहा है, और दूसरा एक बता रहा था मरीन इंजीनियरिंग कुछ बता रहा था।
हम्म।
तो फिर उसने आर्किटेक्चर लाइन सिलेक्ट किया कि उसका मैथ्स बहुत अच्छा था। वो उस टाइम पर ए आई ट्रिपल ई होती थी, नाटा नहीं थी उस टाइम पर, तो ए आई ट्रिपल ई और नाटा थी, वो, वो दे करके वो थर्टी फिफ्थ रैंक आई थी उसकी उस टाइम पर। तो मतलब एप्टीट्यूड सही निकला।
सही, बिल्कुल सही निकला।
और फिर जब वो आर्किटेक्चर करके निकला तो लास्ट सेमेस्टर में उसने सस्टेनेबल टॉल बिल्डिंग का डिसर्टेशन किया, जो उसको एक प्रोजेक्ट करना होता है लास्ट सेम में आर्किटेक्चर में।
ओके। हम्म हम्म।
एक सेम एक्स्ट्रा लिया, एक साल हमने खराब किया। वैसे आर्किटेक्चर का ग्रेजुएशन में पांच साल है, उसको छह साल लगा।
हम्म।
उसने 72 स्टोरी बिल्डिंग का एक प्रोजेक्ट सबमिट किया। वो छोटा सा प्रोजेक्ट सबमिट करके डिग्री ले सकता था, लेकिन नहीं, उसको एक पैशन था उसके, मतलब वो आर्किटेक्चर उसका पैशन हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद उसने अभी आईआईटी में प्लानिंग कर रहा है, इंडिया में गेट में फर्स्ट आया।
जी।
तो ये मैं ये बता रहा हूं कि जेनेटिक इंजीनियरिंग से निकल के, क्योंकि मुझे जब उसने इलेवेंथ किया ना, इलेवेंथ ट्वेल्थ किया, उस केमिस्ट्री में बहुत वीक था, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री उसकी बहुत वीक थी।
जी।
मैंने बोला जो हमने डिसीजन लिया वो सही लिया कि वो आर्किटेक्चर में जाएगा।
हम्म।
तो ये बात है। मैं काउंसलिंग का एक किस्सा बताता हूं। मेरे पास एक लड़की आई थी टेंथ के बाद, उनके पेरेंट को हमने एप्टीट्यूड टेस्ट करवाया।
जी।
एप्टीट्यूड टेस्ट में उसकी aptitude, interest and hobby humanities में निकला।
ओके।
पेरेंट्स बोले हमें तो उसको डॉक्टर ही करना है, क्योंकि मेरे बड़े भाई की बेटी मेडिकल में है, मेरी साली की साली का बेटा भी मेडिकल में है, तो हमें तो उसके डॉक्टर, क्योंकि उसके टेंथ में 90 प्लस परसेंटेज थे, परसेंटाइल नहीं परसेंटेज थे, तो पेरेंट्स की होप भी बढ़ जाती है कि इतना सारा परसेंटेज आया तो उसको मेडिकल में भेज दो।
ओके। जी। हम्म, अब मेडिकल में ही भेजें। जी।
और वैसे भी पेरेंट्स की मेंटेलिटी की 95 से ज्यादा है तो मेडिकल, 80 85 से आसपास आया तो इंजीनियरिंग, 70 के आसपास आया तो कॉमर्स, और जब 60 से कम आया कहीं नहीं मिला तो आर्ट्स, ह्यूमैनिटीज।
आर्ट्स में चले जाओ। हम्म।
ये अपनी मेंटालिटी है।
जी जी।
तो उसने ह्यूमैनिटीज आता था, जीरो एप्टीट्यूड था साइंस में।
हम्म हम्म।
साइंस में एडमिशन लिया इलेवेंथ में, फेल हुई इलेवेंथ में फर्स्ट सेम में, सेकंड सेम में भी फेल हुई।
ओ।
फिर वो वापस मेरे पास आए कि क्या करना है। मैंने बोला अभी लेट नहीं हुआ है, अगर आप एक साल खराब करने के लिए तैयार नहीं तो ये ट्वेल्थ में पास ने बोला हाँ हमने देख लिया, वो ट्वेल्थ क्लियर नहीं कर पाएगी।
हम्म।
बोला साल खराब करने के लिए तैयार हो, ह्यूमैनिटीज का एप्टीट्यूड है, इलेवंथ ह्यूमैनिटीज में रख लो। फिर उसने इलेवंथ में साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस लेकर के इलेवंथ ट्वेल्थ किया।
हम्म।
उसके बाद वो यूनिवर्सिटी रैंक के साथ बीए साइकोलॉजी किया।
और आज वो क्लिनिकल काउंसलर है।
क्या बात है।
तो ये एप्टीट्यूड टेस्ट इतना परफेक्ट आता है। तो टेंथ के बाद लाइन जब सिलेक्ट करनी होती है ना तो एज ए काउंसलर मैं एडवाइस करता हूँ कि पहले एप्टीट्यूड टेस्ट करो।
जी। जी।
गुजरात सरकार ने दो साल पहले एक प्रयोग किया था कि टेंथ के एग्जाम के बाद अपने मोबाइल से रजिस्टर्ड करके वहां पर एक छोटा सा एप्टीट्यूड टेस्ट लेते थे।
जी।
लेकिन उसमें क्या हुआ कि वो टेस्ट पेरेंट्स ही खुद मोबाइल जाकर के लेकर के टेस्ट दे के आते थे, बच्चे को नहीं जाता। उसकी सीरियसनेस नहीं थी, अवेयरनेस नहीं थी।
हम्म हम्म।
प्रयोग किया था, काफी हद तक एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट सफल था, लेकिन पेरेंट्स को उसको कैसे किया जाना चाहिए। कई बार तो गाँव गाँव में तो स्कूल में जो क्लार्क थे ना, वही नंबर अलग अलग नंबर पर रजिस्टर करके वही टेस्ट कर देते थे, दे देते थे, तो उसका वजूद नहीं रहा, फिर नहीं किया।
दे देते हैं, ओके। जी जी।
बट एप्टीट्यूड टेस्ट इतना पावरफुल टूल है जिसको पेरेंट्स को यूज करना चाहिए।
ये एप्टीट्यूड टेस्ट की बात हुई, मगर जब अब करियर काउंसलिंग के वहाँ जाते हैं बच्चों को लेकर पेरेंट्स नहीं जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो नहीं जाते हैं, तो कौन-कौन से ऐसे मुद्दों पर ज़्यादा ध्यान रखें कि हाँ इसे इसी करियर में भेजना चाहिए, इसी क्षेत्र में भेजना।